ये बताओ इस्कूल की छुट्टी होते ही तुम सब लोग इतनी तेजी से क्यों भागने लगते हो इस्कूल का गेट जैसे खुलता है तुम सब लोग इतनी तेजी से भाग लगाते हो जैसे किसी कैद उसे छुटे हो अरे अलके अलके चलो अब तो इस्कूल की छुट्टी हो जब स्कूल के चुट्टी हो गए याप अपना लोगों को घरी तो जाना है आराम से चलो आप जब सबसे आगे बाग लगाते हो उसके पीचे पीचे बीचे हम भाग लगाने लगते हैं लानुची बेपाल तू की पाद कर रहे हो सबसे आगे मैं बागता हूं सबसे आगे पहाला सुनाया एक का पहाला तो मुझे याद था लेकिन दो का पहाला याद नहीं हो पहारा है के जिरी बाग जी चलती चलती घर चलो घर जाके मैं आपको दो का पहाला याद करवांगा दो का पहाला मुझे याद है और मुझे जी एक बात बताओ अपना सब लोग कितनी तेजी से क्यों बागते हो वो देखो योगी जी सिपराज सिंग जी मनमौन सिंग जी कितने आराम से जा रहे हैं अरे स्कूल की चुट्टी तो उनके भी लिए हुई है लेकिन भाटम भाग आप भी करती हो अगले से एक बाद बताओ हमें कहीं जाने की आपद तोड़ी है हम तो आराम से जा रहे हैं गर इसकूल की तो चुट्टी अब होई गई घर जाकर आराम से इसकूल का होमबर्क करेंगे कल को भिरते पढ़ने के लिए आएंगे योगी जी आप भी याद नहीं रखती हो कल तो संडी है कल तो चुट्टी का दिन है कल इसकूल नहीं आएंगे बड़ा मज़ा आएगा कल कल आराम से खेलेंगे कूदेंगे और कल साम को हमबर्क करेंगे इसकूल का आज तो पूरा दिन खाली रहेंगे लेकि सिवराज सिंग जी मेरा नियम अलग है मैं तो ऐसा करता हूँ आज ही जाके आप हमबर्क कर लूँगा अब आज सनी बार है आज तो हमबर्क हो जाएगा कल को रभी बार है कल आराम से पूरा दिन खेलूँगा क्यों महोदे जी मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ के नहीं कह रहा हूँ मनमुवन सिंग जी आप गलस कहते कब हो आप तो इसकूल के सब से कामियाब इस्टूटेंटों और तुम कामियाब इसलिए हो क्योंकि पढ़ाई को तुम बहुत ही मन से हो लगन से करते हो और हम तो यह चाहते हैं जब छुटी हो हम तो घर भागें बस अब हाँ सनी बार है आज भी पूरा दिन कहलेंगे कल रभी बार है कल भी पूरा दिन कहलेंगे स्कूल में ही आके होंबर्ग करेंगे परसों को और भाइलों को वीडियो को लेकरो चैनल को सब्सक्राब करो